भारतीय रिजर्व बैंक ने सबसे बड़ी करेंसी दो हजार रुपए के नोट पर बड़ा फैसला ले लिया है। RBI ने दो हजार रुपए के नोट को चलन से बाहर करने की शुक्रवार को घोषणा कर दी है। RBI के मुताबिक दो हजार रुपए का नोट लीगल टेंडर तो रहेगा, लेकिन इसे सर्कुलेशन से बाहर कर दिया जाएगा। RBI के इस फैसले के बाद पॉलिटिकल रिएक्शन भी सामने आने लगे हैं। राजस्थान के मुख्यमंत्री अशोक गहलोत ने कहा कि पाँच सौ और हजार के नोट को बंद करके दो हजार के नोट को मार्केट में क्यों लाया गया? दो हजार के नोट से ब्लैक मनी जनरेट होने के चांसेस ज्यादा हैं, फिर दो हजार का नोट मार्केट में क्यों है? देश को मालूम होना चाहिए कि आखिर क्यों दो हजार के नोट को बंद किया जा रहा है।
अब जो किया है ना, तीस सितंबर तक जमा कर सकते हैं। नोटबंदी का, नोटबंदी जब कभी होती है, पहले भी हुई हजार रुपए की हुई थी कोई जमाने के अंदर, पिछले तीस चालीस साल में दो तीन बार ऐसे केस हुए हैं। मैं उस वक्त मैंने पूछा था क्वेश्चन कि भाई आपने पाँच सौ का नोट हजार का बंद करके दो हजार का नोट आया कैसे मार्केट के अंदर? आज तो जवाब नहीं आ रहा है। पूरा देश पूछ रहा है कि पाँच सौ का नोट बंद करना अचानक ही, हजार का बंद करना, दो हजार का नोट आप मार्केट में फेंक दिया आपने, जो कि बड़ा नोट होता है, ब्लैक मनी ज्यादा चांस होती है जनरेट होने की, वो आपने कैसे फैसला किया, क्यों फैसला किया, समझ के परे अभी तो रहस्य बना हुआ है। अब आपने बंद किया तो वो बताए कि बंद करने का उनके, उनके पीछे मंशा क्या है, क्या फिर ब्लैक मनी बंद करने की मंशा है, फिर फिर करेंसी आ गई, ज्यादा आ गई क्या, वो बताएं। वो, वो तो देखिए टाइम जो इन्होंने दिया है, टाइम देना ही पड़ता है। पहले ब्लंडर किया इन्होंने टाइम नहीं दे करके, टाइम देना एक अलग बात है, पर देश को बताए, विश्वास में लेना चाहिए कि हमने इन कारणों से दो हजार का नोट हमने बंद करने का फैसला किया है। उनके बाद मालूम पिछली बार भी जो पैसा मार्केट में था लगभग पूरा पैसा जमा हो गया RBI के अंदर, आंकड़े ही हैं, तो उस वक्त भी कुछ नहीं हुआ। कहाँ तो वो एक्स्ट्रा मनी थी, ब्लैक मनी थी, कहाँ वो फेक करेंसी थी, कहाँ छुप गई बाद में, कैसे कन्वर्ट हो गई। भारी करप्शन हुआ था उस वक्त में बैंकों के अंदर, भारी करप्शन हुआ था, कोई सोच नहीं सकता। उस ढंग का करप्शन होकर के आपके नोट अदला बदली हो गए, पुराने नोट जमा हुए, नए नोट मिल गए उनको। अब आपने जो नया फैसला किया है, अब वो बताए पब्लिक को विश्वास नहीं ले कम से कम, भाई इस कारण हमने बंद किया है।
वहीं आम आदमी पार्टी के संयोजक और दिल्ली के मुख्यमंत्री अरविंद केजरीवाल ने RBI के फैसले को लेकर बीजेपी पर निशाना साधते हुए कहा कि पहले बोले दो हजार का नोट लाने से भ्रष्टाचार खत्म होगा, अब बोल रहे हैं दो हजार का नोट बंद करने से भ्रष्टाचार खत्म होगा। केजरीवाल ने पीएम पर तंज कसते हुए ट्वीट किया कि इसलिए हम कहते हैं कि पीएम पढ़ा लिखा होना चाहिए। एक अनपढ़ पीएम को कोई कुछ भी बोल जाता है उसे समझ नहीं आता, भुगतना जनता को पड़ता है।
वहीं कांग्रेस नेता पवन खेड़ा ने केंद्र की मोदी सरकार पर निशाना साधते हुए कहा कि खुद अपने द्वारा छापा हुआ नोट सात साल भी नहीं चला पाया। वो पूछता है कि सत्तर साल में देश ने क्या किया। इधर समाजवादी पार्टी के मुखिया अखिलेश यादव ने बीजेपी पर तंज कसते हुए कहा कि कुछ लोगों को अपनी गलती देर से समझ आती है। 2000 के नोट के मामले में भी ऐसा ही हुआ है, लेकिन इसकी सजा इस देश की जनता और अर्थव्यवस्था ने भुगती है। RBI के इस फैसले के बाद सपा नेता स्वामी प्रसाद मौर्य ने कहा कि 2000 रुपए का नोट जारी करने वाली भाजपा सरकार काले धन, भ्रष्टाचार पर अंकुश लगाने के बहाने बंद करने जा रही है। क्या भाजपा बताएगी कि केंद्र और तमाम प्रदेशों में बीजेपी की ही सरकार है, तो इतने कम समय में इतना बड़ा भ्रष्टाचार एवं काला धन संभव कैसे हुआ? इसे भाजपा सरकार का भ्रष्टाचार कहें या करेंसी नीति की असफलता? वहीं दूसरी तरफ कांग्रेस नेता अलका लांबा ने नोटबंदी पर कांग्रेस के पूर्व अध्यक्ष राहुल गांधी के पूर्व में दिए बयान पर ट्वीट करते हुए कहा, राहुल गांधी जी के विचार आज सच साबित हो रहे हैं। इतिहास का सबसे बड़ा घोटाला।
देखिए, जो नोटों को रोकने की, चलाने की जो पूरी की पूरी प्रथा है, वो प्रधानमंत्री जी ने शुरू की थी। जब की थी तो सैकड़ों लोगों की जान गई, लाखों लोगों के काम धंधे बंद हो गए, पूरी की पूरी इकोनॉमी जो है ठप हो गई। उसका कोई फायदा ना काले धन में मिला, ना कोई टेररिज्म को रोकने में मिला, ना कोई भ्रष्टाचार को रोकने में मिला। तो ये जो कदम उठाया है, मुझे नहीं पता कि इसका क्या फायदा है, क्या नुकसान है, मगर मैं आशा करता हूं कि एक्सपर्ट्स की ओपिनियन पे सरकार काम कर रही होगी।
वहीं पश्चिम बंगाल की सीएम ममता बनर्जी ने बीजेपी पर निशाना साधते हुए कहा कि 2000 रुपए का धमाका नहीं था, बल्कि एक अरब भारतीयों के साथ बिलियन डॉलर का धोखा था। जागो मेरे प्यारे भाइयों और बहनों, नोटबंदी से हमें जो तकलीफ हुई है उसे भुलाया नहीं जा सकता और जिसने यह तकलीफ दी उसे माफ नहीं किया जाना चाहिए। वहीं कांग्रेस नेता पी चिदम्बरम ने 2000 रुपए के नोट को लेकर कहा कि इसका उपयोग अधिकांश लोगों द्वारा नहीं किया गया था। इसका उपयोग लोग केवल अपने काले धन को अस्थायी रूप से रखने के लिए किया करते थे। कुल मिलाकर 2000 रुपए के नोट को लेकर RBI के इस फैसले के बाद विपक्ष मोदी सरकार को घेरती नजर आ रही है।